वारदया का खोल मया दरचन को तेरे आदे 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 तुकरा तेरा वालिता बहुता के जर्वादी पे वारा जया का को नमया कर सब दो के दिलाए वारा जया का को नमया कर सब को के अजिलाए मेरा दोरी नहीं है आज मया जग दम दे आज भवानि मया मेरा दोरी नहीं है आज मया जग दम दे आज भवानि मया मेरा तेरा वाली ना मोर्वादे दर्वादी जै मेरा तेरा तेरा वाली ना मोर्वादे दर्वादी जै पार तया का खोल मया गरचन भो तेरे आए तेरा वाली ना मोर्वादी जै पार जया का को लमया दर जनबो तेरे आदे पार जया का को लमया दर जनबो तेरे आदे तवा में साक्षा श्री महालक्ष्मी महासरस्वती महाकाली रिगुनात्मिका कुंडलिनी साक्षा श्री आदिशक्ती माताजी श्री निर्मना देव्ये नावनमा तवा में साक्षा श्री कलकी साक्षा श्री आदिशक्ती माताजी श्री निर्मना देव्ये नावनमा श्री निर्मना देव्ये नावनमा श्री सहस्त्रार स्वामेनी मोक्ष प्रदायनी माताजी श्री निर्मना देव्ये नावनमा ओ नमस्ते गणपतये त्वामेव प्रत्यक्षन्तत्थ्वमसी त्वामेव केवलंकर तासी त्वामेव केवलं धर्तासी त्वामेव केवलं हर्तासी त्वामेव सर्वं खर्विदं ब्रह्मासी त्वाम साक्षादात्मासि नित्यम रितम अच्मी सत्यम अच्मी अवत्वम्माम अववक्तारं अवशोतारं अवदातारं अवधातारं अवानूचा नमवशिष्यं अवपश्चातात अवपुरस्तात अवोत्तरात अवधशिनात अवचोडवातात अवधरातात सर्वतोमाम पाहि पाहि समंतात त्वं वांमयस् त्वं चिन्मया त्वं आनन्दमयस् त्वं ब्रम्हमया त्वं सच्चिदानन्दाद्वितियोसी त्वं प्रत्यक्षम् ब्रम्हासी त्वं ध्यानमयो विद्यानमयोसी सर्वन जगदिदं त्वत्तो जायते सर्वन जगदिदं त्वत्त स्तिष्ठती सर्वन जगदिदं त्वैलय मेशती सर्वन जगदिदं त्वै प्रत्यती त्वम् भूमिरापो नलो निलो नवह, त्वम् चत्वारिवाप दानी त्वम गुनत्रयाती तहा, त्वम देहत्रयाती तहा, त्वम कालत्रयाती तहा, त्वम मूलाधारस्थितोसिनित्यम्, त्वम शक्तित्रयात्मकाह, वाम योगिनो ध्यायन्तिनित्यम् वाम प्रम्हा, वाम विष्णु, वाम पूर, वाम इंद्र, वाम अग्नी, वाम वायु, वाम स्पुय, वाम चंद्रमास्त्वं, ब्रम्मभूर्बुवस्वरों गणादें पूर्वमुच्चार्य, वर्णादें तदनंतरं, अनुस्वार, परतरह, अर्धेंदुलसितं, आरेनरुद्धं, बेतत्तव, मनुस्वरूपं, गकार, उर्वरूपं, अकार, मध्यमरूपं, अनुस्वारश्चांत्यरूपं, बिन्दुरुत्तररूपं, नादसंधानं, सहितासंधिहि, सैशागणेश विद्या, गणकरशिहि, निच्चत्गायत्रीचंदह, गणपतिर्देवता, ओम्गंगणपतये नमः, पेकदंताय विद्महे, वक्रतुंडाय धीमही, तन्नोधंति प्रचोधयारूपं, पेकदंतंच तुर्हस्तं, पाशमं कुषधारिणं, रदंच वरदव हस्तै, विप्राणं मूशकत्वजं, रक्तल्लं गोधरं, शूर्पकर्णकं, रक्तवाससं, रक्त गन्धानु लिप्तांगं, रक्त पुष्पैच्चु पूजितं, भक्तानु कंपिनंदेवन, जगत कारण मज्चुतं, आविर्भूतंच सुष्ध्यादव, रक्रुते पुरुषात्परं, बेवन ध्यायतियो नित्यं, सयोगी योगी नाउवरह। नमो व्रातपतये, नमो गणपतये, नमा प्रमतपतये, नमस्ते अस्तु, लंबो दरायय कदंताय, विज्णनाशिने शिवसुताय, श्री वरदमूर्तये, नमो नमा निश्चे प्रेम प्रतीतिते, बिनय करें सन्मान, तेहिके कारज सकल सुभर, सिद्ध करें हनुमान जै हनुमंत संत हितकारी सुन लीजै, प्रभु विनय हमारी चन के काजि भी लंब न कीजै, आतुर धोरी महासुक दीजै जैसे पूध सिंधु महिपारा, सुरसा बदन पैट विस्तारा, आगे जाय लगनी रोका, मारे उलात गई सुर लोका जाय दिशन को सुख दीनहा, सीतानी रखि परम पदलीनहा, पागु जारी सिंधु महभोरा, अतिया तुर जम खातर तोरा अचे कुमार कुमार सनारा, लूम लपेटि लंक को जारा, लाह समान लंक जरिगाई, जै जै धुन सुरु पुर महभाई अब विलंब के कारण स्वामी, पुपा करहु पूर अंतर यामी, जै जै लखन प्रान के दाता, आतुर होई दुख करहु निपाता जै गरिभर, जै जै सुख सागर, सुर समुह समरत भटनागर, ओम हनु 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 मंत हटीले, पैर हिमारु बज की कीले गदा पज्र ले पैर हिमारो, महाराज प्रभु दासु बारो ओमकार हूमकार महा प्रभु धावो, बज गदा हनु विलंब न लावो ओम हिंग हिंग हनु मंत का पीसा, ओम हुं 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 हनु अरी उरशी सा सत्य हो भु हरिशपत पाएके, राम दूद धरु माहरु जाएके, जै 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 हनु मंत अदाधा, दिक बावत चन के ही अप राधा थूजा जब तपनेम अचारा, नहीं जानत हो दास तुम्हारा वनु पु अनमग गिरिग्रिह माही, तुमरे बल हम धर पत नाही पाए पराओ करी जोरी मनावों, यही अमसर अब तेही कोह रामों जै अन्जन कुमार पलवन्ता, शंकर सुवन भीर हनुमन्ता बदन कराल काल तुल भालग, राम सहाए सदाप दिपालग फूट प्रेट पीशा चिन शाचर अगनी बिताल काल मारी मर इहे मार दो शपत राम की, राखो नत मर जात नाम की जर्क सुताहरिधास कहावो, ताकी शपत भी लंब न लावो जै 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 धुनी होते आकासा, सुमिरत होए दुसह दुखनासा चरन शरन करी जोरी मनावों, यही अब सरब कही गोहराओ उठू भुचल तो हिराम दुहाई, पाय पराओ करी जोरी मनाई ओम चंग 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 चपल चलंता, ओम हनु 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 मनता ओम हंग हाक देत कपी चंचल, ओम संध सामी पराने खल दल अपने जन को तुरतो बारो, सुमिरत होए अनंद हमारो यह बजरंग मान जेहि मारे ताही कहो फिर कौन उभारे पाथ करैं बजरंग बान की हनु मत रक्षा खरे प्राण की यह बजरंग बान जो जापै ताते भूध प्रेत सब कापै भूप दे जो जपै हमीशा ताके तन नहीं रहे कलेशा प्रीम प्रतीती ही कपी धजय सदा है रहे उर्ध्यां तेह के तारज सकल सुगर सिद्ध करें अन्मार सिद्ध करें अन्मार अम शत्रुम अर्धिनिन नमा अम्शी अम्विकादेविन नमा अम अधो सुद्ना नमा अम तारकासुर सौहंत्रीन नमा अम निशुम्भा शुम्भा सौहंत्रीन नमा अम शीदूर्गा माता जगदंबा नमा अम शीरक्षा करीन नमा ओम राक्षस अगनी नमः, ओम श्री चामुंदा नमः, ओम अधो केथभा हंत्री नमः, ओम नरकांतका नमः, ओम भन्दा सुर मर्दिनी नमः, ओम श्री शिर्दि साइनात नमः, ओम श्री शिवशक्ति पुत्र कार्तिके नमः, ओम श्री कार्तिके नमः, ओम सर्वा सुर मर्दिनी नमः, ओम सर्व बाधा विनाशनी नमः, ओम सर्वा सत्या गुरुम अर्दिनें नमाः ओम सर्वा भया आर्नी रोद्र रुपान नमाः साक्षाच्ष्री आदिशक्ति माताजे श्री नियन्मला देव्याय नमो नमाः जय श्री माताजी अभिवन श्री माताजी के असी मनुकंपा मी इसुन्द प्रात्य काले इन बेला मी हम सभी सहजियों की जिन्होंने अपने आत्मतत्त को पहचाना जिनकी मा गुंदलनी विशुद्धी से होते हुए हंसा और आग्या को पार करके विरार तक महुचें विरार का अंग प्रतियंग जो बन गए जो व्यस्टी से समस्टी में मिल गएं आप सबका यहां हारती को भी नतर आज की इस कहन ध्यान श्रंकला में हम इसी विशे पे मा के अम्रित्वानी सुनेंगे कि किस प्रकार से हम विरार का अंग प्रतियंग बनते हैं और हमारे अंदर क्या परिवर्दन आता है पून रूप से अपनी चित्त को अपनी भीतर करेंगे और देवी यह शक्ति उनको कारे करने देंगे प्रतिया Before that we have to cross the Hamsa. Without that you cannot reach the Virata. So Hamsa is, as you know very well, is the Discretion, Divine Discretion, which must be within you. Once you develop that, then you don't commit mistakes. You never commit mistakes, but mistakes is the sense you don't do things which are again pushed back on you, all for which you have to pay. It's just a very straightforward life. It's, it's so, it's so. With this Discretion, absolutely you have a complete understanding as to what has to be done, what not to be done. And if that is established, that Discretion is established. In many Sahaja Yogis, I must say, Discretion has come even with the Left Vishuddhi. Even if they have left Vishuddhi, they have this Discretion. They know what is right and what is wrong. With that Divine Discretion, the first thing that happens is that people get impressed by you. It's real collectivity. It impresses the collectivity. A person who has Divine Discretion, people immediately see the wisdom of that person and think, see now, this man, how could he be? He's so young, how could he be? He's such a child, how could he be? So this Divine Discretion, which is the, here, Hamsa Chakra's speciality, when it starts manifesting, then automatically you impress, automatically you impress the collectivity. This is a very important point one has to know. By introspecting yourself, you just see if you have developed this quality of Divine Discretion or not. For example, there are many I have seen, when they come to the program, they come and tell Me, Mother, some Sahaja Yogi told Me that you have a bhoot. Have I got a bhoot in you? I said, not at all. How can there be any bhoot in you? He may be happy. But the Divine Discretion is not to tell him just now, but to remove it. So Divine Discretion gives you a complete understanding, what is the way to handle another person. What is the way to handle a collecting, how to talk to others, how to impress on them the right things. It's a very, very expansive manifestation in so many directions. If you have no Divine Discretion, you'll start speaking what you should not speak, you'll start saying at a time when you should not say. I mean you'll have no sense at all of any direction. So to have Divine Discretion is very important. For which as you know, Hamsa Chakra physically as well, mentally and also spiritually must be kept all right. In My Hamsas we had one puja where I talked about it. The last is the Virat. That is the state you have to reach. The Virat is here in front, as you know. And I was surprised when I went to Nepal, which is a temple of Shiva there. Despite they were worshiping Shiva, they are putting all the kumkum here. So I thought that they don't know why they are putting it. Because even if you worship Shiva, you must also worship here, the Virat. They don't put it here, here. Because they are absolutely hundred percent only Shiva worshipers. So why should they put it here? Because somebody who knows, who was gnostic, has told them that this is the place of Virat. Once you get into Virat, then all your ideas of separating or differentiating goes away. You do not have any more ideas of races left, of nationality, of your city, of your village or anything. At that stage you don't belong to any place. You belong to every place and you don't belong to every place. Such a situation comes in. When you don't hanker after any particular food, you don't like any particular type of people, you can adjust yourself into any circumstances, into any families, into any kind of people. You can live with drunkards. I mean I have lived with drunkards. Lived means I have shaken hands at least with so many of them. You can be with any kind of person. Nothing bothers you because you are in the Virat state. Because everything is absorbed by the Virat and you do not feel anything. Whatever sort of person may be, you do not feel it. The Virat has to suffer, not you. And that is what is the best state where I want all of you to reach and to become absolutely free. Nothing can impress you, nothing can influence you, nothing can dishear you. But you stand on your self-esteem and understanding about yourself that you are a Sahaja Yogi and that you are connected with this power and you are a citizen of Kingdom of God. At the Virata state there's no doubt left of it, no doubt. Because you become part and parcel of the whole, absolutely. And you can affect anywhere. If, if this finger is hurt, then this finger can feel it. In the same way such a person is for it everywhere. And not only that, but that person can be effective everywhere. For that state of reaching to Virat, once you try to slowly, gradually, you have to go and say, this is not My sister, this is not My brother. They are all My brothers, they are all My sisters. I love them the same as My sisters and My brothers. This is not My family, the whole Sahaja Yoga is My family. The whole attention should move like that. This is not only My, it is everybody's. It belongs to everyone. Everybody has a right. That sort of a thing when it starts growing from individual, what we call is the veshti to samashti. In Sanskrit they said veshti to samashti, from individual to collective. And such a personality then, is the most effective one for any kind of collective work. I think for today it's quite sufficient for you to know about Vishuddhi Chakra. I mean I have talked about it thousands and thousands of times. And now this is one of the sites which I wanted to say because I find that still there are people who do not understand that they have to rise above Vishuddhi. Otherwise if they do not ascend over Vishuddhi, they can never be proper Sahaja Yogis. They'll be always half-baked. So we must try to rise above the Vishuddhi, the discretion part. Then at that point we can never doubt Sahaja Yogis. We can never doubt. And that's how the doubtless awareness can come to us. May God bless you. Jai Shimaatjee, Jai Shimaatjee. Jai Shimaatjee, Jai Shimaatjee, थीरे अपने अंदर ले आएंगे, पूरा अचित अपने बाएं हिद्या में रख देंगे, अपनी आत्मा के संपर्क में इसे प्रकाशित होने देंगे, आत्मा के गुणों से परिपून होने देंगे, मा आपके कृपा से मेक्षूत आत्मा हो, मा परमात्मा का प्रतिविम्भ हो में, आत्मा हो में, आत्मा हो में, इस शरीर, मन, बुद्ध्य, हंकार नहीं हो, आत्मा हो, साक्षी हो, आपकी देला का, महा माया की देला का साक्षी हो में, दिश्टा हो में, सिफ हो में, सिफ हो में, शिव हो गया है पूरा चित प्रकाशित हो गया है बाएं ही दैसे निकालेंगे तीरे धी रीर की हड़ी के अंदर लाएंगे अपने चित को तीर की हड़ी के अंदर लाएंदर लाएंगे पूरा चित मुलधा चक्र बिरखेंगे शिगनेश को नमन करेंगे मांगल्य और पावित्रे बुद्धी मत्ता निर्भीकता सभी शक्तियों को गहन करेंगे इविक्न हर्दा शिगनेश जी मेरे सभी कार्यों को सित कीजिए निर्भीक्न कीजिए पूरा चित मुलधा चक्र बिरखेंगे नमन करेंगे शिगनेश को चित को उपर उठाएंगे रेट की हटी के अंदर पूरा चित स्वादेश्ठान चक्र बिरखेंगे शिप्रम्मदेव सरसितिको नमन करेंगे शुद इच्छा अर्शुद विद्याद अपने अंदर भरेंगे आदमा सरूपे चित्त हर चक्र को प्रकाश्षित कर रहा है नाभी जट प्याएंगे शिलक्ष्मी जीके सभी आशीर बादों को प्रहन करेंगे ग्रहलक्ष्मी राजलक्ष्मी आनलक्ष्मी राजलक्ष्मी आनलक्ष्मी आश्ट अनलक्ष्मी आनलक्ष्मी अस्वर लक्ष्मी योग लक्ष्मी भूग लक्ष्मी सभी जाकर नाभी जक्रवे शी महालक्षमीं का उद्वा हो रहा है मैं सूस करेंगे नाभी जक्रवे समाधानी बन रही है पूरा चित्थ नाभी जक्रवे ब्रह्मनाडी के उपर पूरा चित्थ रीड की हट्डी के अदर जक्रवे जित्थ को ठाएंगे एद्य चक्रवे माजगदंभा को नमन करेंगे देव दीरा के सभी दीवता जो यह विराजेते स्भी दीवता जो यह विराजेते मत्य ही देने मैसूस करेंगे इस चक्र को चेस्ट का में पॉइंट माजगदंबा की चाक्रे थी हेमा जगदंबा, ही जगदे जनवी आप से तैव हमारी भीत्य चाक्रेद रहे हमारे रक्षन के हर नकारात मक्तासे हमारे नकार के उपर चलेंगे विशुदी चक्रम श्री राधर प्रिष्न का चक्रम मैसूस करेंगे इस चक्र की चाक्रेती में विराट विराट आंगना का चक्र है इसी स्यू परुट के हम विराट का अंगवद्य अंगवद्य नमन करेंगे शी राधर किस्न को पूंत्या निर्दोष है हम आत्मा है हम विशुद्य आत्मा है आत्मा का यही प्रकाश चित्त में इसी आक्या चक्र भी लाएंगे चित्त को सब को श्रमा करेंगे विराट का अंगवद्य करेंगे ब्रह्मरंद्र भी आएंगे ब्रह्मरंद्र भी आएंगे पूरे सहस्त्राहर का प्रकाश महसूस करेंगे मा के शीचर भी आएंगे ब्रह्मरंद्र भी आएंगे शीमाताजे के शीचर नुका स्पर्ष मा विराट सरूप में पूरे ब्रह्मांड में फैली होईगे मा के साथ ऊपर चलेंगे आकाश में अंतरे इक्ष में शून में शून सरूपर में मा का अंग पति अंग है हम वले सरूप में शून में शून में शिस्सत आशिप के चारों और परिक्रमा करती हुए शून में मा के साथ पूर ने का कारित कानुभव शिस्सत आशिप के चारों परिक्रमा हो रहे हैं हे परमपिता हे परमेश्व हमें अपने अंदर से माले हैं योग प्रदान करें मैंसूस करेंगे रभू के अंदर से माने का मैंसूस करेंगे माहयोक। कुष करेंगे मासूस часов और jij झाले हैं अंदर खृए कुष करेंगे का तबसrenceे अंदर्दी झाल झाल पून रूप से रभू से एक आकारे तका अनुभव करेंगे तेरे तेरे चित को बाहर लाएंगे माधी शक्ति की अंदर अपने आपको महसूस करेंगे वल्ला इस रूप में तेरे चित को बाहर निकार लेंगे बाहर निकार लेंगे वल्ला इस रूप नमन करेंगे प्रात्ना करेंगे ये परमेशरी अपता अनन्त कोवेशरी नमन अनन ट कोवेशरी नमन अनन्त कोवेशरी धनुभवत आप श्योग के लेंगे एका कारित अखेल, ननन्त कोटी नमन, ननन्त कोटी धनन, ननन्त कोटी धनन, अंतर एक्षमी, सब रहे नक्षत्यों से होते हैं, आकाश में आएंगी, आकाश की विराठ है, यही यहानिराबादा छेत्र न शिय कने, निसूस करेंगे, विराठ का अंगबती अंगबने, आकाश्तत की वीदत पूरी तरह से, एकोगे अपने चित्थ से पूरे विश्व में पेलागे बरस ने देंगे परावन जैतर अविरल बरसता हुआ पूरे विश्व में विश्व कमान चित्र लेंगे अपने चित्थ में अमेरिका नौर्ड साथ यौरॉप अश्या अंटार्टिका अस्टेलिया सcji क्वान के परॉप गोफ स्वावेस्व बरस ने बेंगे पराम्चातन भिग ने तेंगे पूरे विश्व कूँ वान्चय थर्व में पर रखायन आपनी चित्थ से रधवी थर्वी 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 थर्मीं एफ्रोट में जल के сам आप एत नुम जल के नचल के लिए sound जल क HEYँटा टतर कि विए यह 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 युकु는 वगनें टतर में और भागुण। सब में परण चैतन ने फैल किन है हमारे चित से पूरे विश्व में सभी सादकों में चित रखेंगे मंदिर, मस्चेद, कुर्दवार चर्चेश और हम चैतन ने फैलाएंगे धीरे धीरे चित पुलाएंगे अपने सहस्तरा पे अपने अंदर प्रवेश करने देंगे पूरे सहस्त्रार में चित पूरी लेट की हटी में चित सब चक्रों शुद्ध करने के अपने सब चक्रों पूरे शरीर पे चित हाथ पैर शरीर चहरा अब चित को पैलाएंगे अपने परिवार पे अपने समाज उन सबी लोगों जिन से हमारी आंद बन रहती है ये शरुन को सद्पुति दे पर उन चैदर उनकी नकारात मक्ताव का अंद करी सब को शर्मा की शक्ते में लिए सब जगे चित पैलाएंगे जहां भी हम जाते हैं यह जहां हमारा चित जाता है सब को डिस्क्रेशन पावर हर जागे स्थान देवता, ग्रान देवता, जागेदा विवेक। सत्य अजूत का आधार विवेक। विराट की शक्तियां फिर लाएंगे चारों और देड़े देड़े अपने सहस्रार पर वापस आएंगे। स्री माताजी केशी चर्णों में नमन करेगे। धन्यवाद करेगे। आज के अनभव के लिए ध्यान के लिए योग व्रदान करने के लिए अनन्त कोटी धन्यवा अनन्त कोटी धन्यवा मेरा सारा परिवार ब्यापार, सारा समाच, सब दोस्त दुष्मन, सारी जिन्दा, सब बर्म जयतन, समर्पित कर दी, मैं सिर्फ आपके, मैं सारी तक गोसलों से दूर रहूंगा, समाच के उपा छोड़के, दम हलके होके, अपनी माचक दम्भा के शीचर्णू में आएंगे, अन्मा के सरक्षन में ओन विश्वान करेंगे, अपनी चीत को माचक दम्भा के शीचर्णू में रखेंगे, अपनी चीत को माचक दम्भा के शीचर्णू में रखेंगे, अपनी चीत को माचक दम्भा के शीचर्णू में रखेंगे, अपनी चीत को माचक दम्भा के शीचर्णू में रखेंगे, जै शिमाताजी आज के दियान को यहीं कंदो करेंगे जै शिमाताजी जै शिमाताजी जै शिमाताजी जै शिमाताजी जै शिमाताजी जै शिमाताजी